Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका खुशदिल और आप देख रहे हैं चैनल Hungry Spirits. दोस्तों, पीछे टेलीविज़न की जानी मानी एक्ट्रेस शिल्पा शिंदे के बारे में आपने बहुत सारे र्यूमर्स, बहुत सारी खबरें सुनी। टीवी के जाने माने सीरियल भाभी जी घर से हैं से निकाली गई एक्ट्रेस शिल्पा शिंदे ने अब एकदम हॉट अवतार में वापसी की है। वो जल्द ही एक bollywood की फिल्म में नजर आने वाली हैं। टेलीविजन सीरियल भाभी जी घर पे हैं में आपने एक सीधे सादी साड़ी पहने हुए भाभी जी को देखा, जो कि सही पकड़े हैं सही पकड़े हैं कह के बहुत इनोसेंट, बहुत मासूम लगती थी। लेकिन अभी वही भाभी जी शॉर्ट ड्रेस पहनकर आइटम सॉन्ग में वापसी करेंगी। पटेल की पंजाबी शादी में एक आइटम नंबर सामने आया है जिसमें वो ऋषि कपूर के साथ डांस करती नजर आ रही। इस फिल्म में परेश रावल भी अहम किरदार निभा रहे हैं। ये शादी के थीम पर बनी एक कॉमेडी फिल्म है। मंगलवार को फिल्म का आइटम सॉन्ग रिलीज हो गया है जिसके बोल है मारो लाइन तो तबीयत फाइन डार्लिंग। इस पेपी नंबर में शिल्पा शिंदे के क्यूट और बोल्ड एक्सप्रेशन उनके एक नए अंदाज को बयान कर रहे हैं। गाने में उनको ऋषि कपूर और एक्टर वीर दास के साथ कई डांस स्टेप करते देखा जा सकता है। जी हां दोस्तों, 15 सितंबर को रिलीज होने जाने वाली इस फिल्म के इस आइटम सॉन्ग को गाया है नेहा कक्कड़ और ऐश्वर्या निगम ने। इसे लिखा है संजय चहल ने, कंपोज किया है ललित पंडित ने। ये गाना शिल्पा शिंदे के फैंस के लिए वाकई एक कमबैक ट्रीट है। bollywood में आइटम सॉन्ग से डेब्यू करने वाली शिल्पा इससे पहले इस बात को लेकर भी चर्चा में थी कि वे बिग बॉस में अगली सीजन में आने वाली हैं। उन्होंने बहुत पैसे मांगे हैं, 4 लाख रोज का मांग रही हैं, भला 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 तो, लेकिन उन्होंने इस खबर का खंडन किया। हालांकि उन्होंने माना कि मेकर्स की ओर से उनके पास प्रस्ताव आया था। बिग बॉस में नहीं जाने को लेकर शिल्पा ने कहा कि उन्हें अब टेलीविजन पर काम ही नहीं करना है। वो छोटे पर, पर्दे पर बहुत काम कर चुकी हैं। उन्होंने कहा था वो टीवी का पूरा सम्मान करती हैं जिसने उन्हें पहचान दी है। बता दें कि शिल्पा शिंदे पिछले साल प्रोड्यूसर के साथ विवाद को लेकर खबरों में आई थी। टीवी शो भाभी जी घर पे है में शिल्पा ने अंगूरी भाभी का रोल किया था। उन्होंने शो के प्रोड्यूसर पर यौन उत्पीड़न का केस दर्ज कराया था। शिल्पा की फैन फॉलोइंग काफी अच्छी है दोस्तों।
शिल्पा शिंदे के बारे में और बताते रहेंगे, देखते रहिए Hungry Spirits channel.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.